Welcome to Pankaj commerce classes. आप सभी MPTET के अभ्यर्थियों को एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं Practice Set 3 Accountancy का। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, प्राप्ति भुगतान खाता है यानी कि रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट क्या है, कौन सा अकाउंट होता है। ऑप्शन देखिए, ए व्यक्तिगत खाता, बी वास्तविक खाता, सी नाम मात्र खाता, डी इनमें से कोई नहीं, यानी कि personal account, B real account, C nominal account, D none of the none of the above, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो प्राप्ति एवं भुगतान खाता एक तरह से इसमें कैश की ही समरी होती है और कैश की समरी होने की वजह से ये कौन सा अकाउंट हो जाएगा, ये वास्तविक खाता हो जाएगा, रियल अकाउंट। तो B will be the right answer. Next question देखिए, प्राप्ति भुगतान खाता सारांश है, किस चीज का समरी है। Receipt and payment account is a summary of आय व्यय खाता का यानी कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट का, बी रोकड़ खाता का यानी कि कैश बुक का, सी चिट्ठे का, बैलेंस शीट का, डी बैंक खाता का यानी कि बैंक अकाउंट। तो देखिए प्राप्ति भुगतान खाता यानी कि रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट ये कैश बुक का ही सारांश यानी कि समरी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी कैश बुक यानी कि रोकड़ पुस्तक का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, साझेदारी समझौते के अभाव में पूंजी पर ब्याज दिया जाता है। In the absence of partnership deed interest on capital given. Option देखिए छः परसेंट, बी नाइन परसेंट, सी किसी भी दर से, डी किसी भी दर से नहीं। तो देखिए जब भी कोई पार्टनरशिप डीड में कुछ भी डिटेल में इंफॉर्मेशन नहीं दी हुई है तो किसी तरह का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, किसी तरह की सैलरी, किसी तरह का कमीशन, बोनस या इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं दिया जाता है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा इसका डी, किसी भी दर से नहीं, by no rate. Next question देखिए, आहरण पर ब्याज लिखा जाता है, interest on drawing is recorded in the. Option देखिए, ए लाभ हानि विनियोजन खाता के डेबिट पक्ष में, debit side of the profit and loss appropriation account, B लाभ हानि विनियोजन खाता क्रेडिट पक्ष में, credit side of the profit and loss account, C profit लाभ हानि खाता के डेबिट पक्ष में, debit side of profit loss account और चिट्टा के दायित्व पक्ष में, liability side of balance sheet. देखिए ये जो आहरण पर ब्याज है यानी कि इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, ये इनकम है एक तरह से फर्म की और इसको क्रेडिट किया जाता है प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन के क्रेडिट साइड में। तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा बी, लाभ हानि विनियोजन खाता के क्रेडिट पक्ष में यानी credit side of the profit and loss appropriation account. Next question देखिए, एक व्यवसाय में ख्याति का मूल्यांकन अंतिम चार वर्षों के औसत लाभ के तीन वर्ष के क्रय के आधार पर किया जाता। अंतिम चार वर्षों का परिणाम क्रमशः यानी कि चार वर्षों का दिया हुआ कि फर्स्ट ईयर में लाभ है, फिर दूसरे साल में पंद्रह हज़ार का लाभ, फिर से प्रॉफिट है सत्रह हज़ार का लाभ एवं आठ हज़ार की हानि भी है, लॉस है लास्ट ईयर में, अतः ख्याति का मूल्यांकन होगा। The goodwill of business is to be Valued at 3 years purchase of the average profit of last 4 years. The results of last 4 years were 10,000 profit, 15,000 profit and 8,000 loss, और ये 7,000 का प्रॉफिट भी दिया हुआ है। Hence the goodwill be valued at. तो देखिए गुडविल, गुडविल का वैल्यूएशन कैसे होगा, तो इसके लिए करना क्या होगा कि जो भी प्रॉफिट दिए हुए हैं तो प्रॉफिट को तो ऐड कर लेंगे। तो प्रॉफिट कितना हो गया देखिए यहाँ पे 10,000 प्लस 15,000, इसके बाद है प्लस, अ, 17,000 और माइनस कर देंगे 8,000 डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा 4 से। फार्मूला देखिए क्या होता है, जो भी एवरेज प्रॉफिट है, जो प्रॉफिट फॉर द ईयर और losses profit oblique losses for the year है अपान नंबर ऑफ ईयर होता है, ठीक है, नंबर ऑफ ईयर्स होता है। तो पहले तो एवरेज प्रॉफिट हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए 17,000 ये इतना करने के बाद जो कैलकुलेशन आएगी वो आ जाएगी 34,000 और डिवाइडेड बाई हो जाएगा 4, तो इज इक्वल टू कितना हो जाएगा 8,500। अब देखिए गुडविल का फार्मूला क्या होता है, तो गुडविल का फार्मूला होता है कि average profit upon number of years, ठीक है, average profit into number of purchase year of goodwill, number of purchase year, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एवरेज प्रॉफिट कितना आ रहा है 8,500, और जैसा कि कहा गया है कि, कि गुडविल का जो वैल्यूएशन होगा वो 3 इयर्स के बराबर होगा। यहाँ पे देखिए 3 ईयर, 3 वर्ष के क्रय के आधार पर होगा। तो मल्टीप्लाइड बाई जब 3 करेंगे इसको तो 25,500 आ जाएगा। और आप ऑप्शन में देख रहे होंगे राइट आंसर क्या है, 25,500, A will be the right answer. Next question देखिए, ख्याति के मूल्यांकन की पूंजीकरण विधि के अंतर्गत ख्याति की गणना का सूत्र है। मतलब ये कैपिटलाइजेशन मेथड के अंतर्गत फार्मूला पूछ रहे हैं कि कौन सा फार्मूला है। ऑप्शन ए देखिए, option B, option C, option D, यानी super profit into rate of return upon 100, B average profit into rate of return upon 100, super profit into, uh, 100 upon rate of return और D average profit into 100, uh, upon rate of return. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा सी, सुपर प्रॉफिट के बेसिस पर सुपर प्रॉफिट से इस तरह से गुडविल कैलकुलेट करते हैं। C will be the right answer. Next question देखिए, शेखर एवं समीर एक फर्म में 3-1 के ला-, अनुपात में लाभ हानि विभाजित करते करने वाले साझेदार वे 1 अप्रैल 2021 से 2-1 के में लाभ हानि के विभाजन के लिए सहमत हुए। मतलब पहले के इनका जो रेशियो था वो थ्री टू वन था, अभी बाद में कितना हो गया थ्री टू इज टू वन हो गया है। तो कहते हैं परिवर्तन जो होगा वो क्या होगा, तो Shekhar and Suman were partners in a firm, तो देखिए थ्री इज टू वन था, अभी इन्होंने जो चेंज कर दिया है वो कितना टू इज टू वन है। तो due to change in profit sharing ratio Shekhar gain और सेक्रीफाइस will be क्या होगा, तो देखिए क्या हो जाता है, old ratio minus new ratio करेंगे तो ओल्ड रेशियो देखिए शेखर का कितना हो जाएगा, शेखर का ओल्ड रेशियो यह है three by four minus two by यहाँ पे है थ्री, और सुमन का है तो सुमन का भी कैलकुलेट करेंगे। सुमन का वैसे कैलकुलेट करने के लिए नहीं पूछा गया, लेकिन फिर भी देखिए आप कैसे कैलकुलेट करेंगे, one by four minus one upon three. तो ये जो एलसीएम लेंगे अगर तो यहाँ पे ट्वेल्व आ जाएगा और यहाँ पे फोर थ्री जा ट्वेल्व माइनस हो जाएगा, यहाँ पे थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा और ये फोर टू जा एट हो जाएगा। तो यहाँ पे कैलकुलेट होकर क्या आ जाएगा वन अपॉन ट्वेल्व, और यहाँ पर भी इस तरह से देखिए तो ये हो जाएगा थ्री माइनस फोर, तो अपान ट्वेल्व, दिस गिव्स कितना हो जाएगा माइनस का वन अपान ट्वेल्व। तो हालांकि शेखर का पूछा गया, यहाँ पे पूछा क्या गया कि शेखर का क्या होगा। देखिए आप अनुपात के परिवर्तन से शेखर का लाभ प्राप्ति अथवा, तो शेखर का अगर आप चेक कर पा रहे हैं तो वन अपान ट्वेल्व आ रहा है, और इस तरह से शेखर का त्याग अनुपात एक बटे बारह यानी कि B will be the right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, A B C, A B एवं सी पाँच तीन दो के अनुपात में लाभ विभाजन करने वाले साझेदार, उन्होंने भविष्य में दो तीन पाँच के अनुपात में लाभ विभाजन करने का फैसला किया। उस स्थिति को चिट्ठे में दिखाई देने वाला यानी कि कामगार क्षतिपूर्ति संचय का लेखा उपचार क्या होगा, जबकि उसके लिए कोई अन्य जानकारी उपलब्ध नहीं। कोई भी जानकारी, जैसे वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है तो देखिए रिजर्व के कई तरह से ट्रीटमेंट होते हैं। एक जब उसकी कोई लायबिलिटी पहले से तय हो तब तो, और लायबिलिटी के भी कंडीशन में है कि वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व के अगेंस्ट वर्कमैन कंपनसेशन जो लायबिलिटी है तो उसमें तीन कंडीशन हो जाती है कि लायबिलिटी रिजर्व से ज़्यादा है, या लायबिलिटी रिजर्व के बराबर है, या लायबिलिटी रिजर्व से कम है। तो तीनों के तरह से अलग अलग तरह से उनकी सिचुएशन के हिसाब से आ, उसका जो अमाउंट होता है वो वेरी कर जाता है। लेकिन यहाँ पे ये दिया है कि एबीसी पाँच तीन दो के अनुपात में डिवाइड करते उन्होंने अब चेंज करा कि वो two is to three is to five में आगे चल करके वो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो रखेंगे। लेकिन ये लिखा हुआ है कि अगर इनमें कुछ भी नहीं लिखा ट्रीटमेंट के बारे में और वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व लिखा हुआ है, रखा हुआ है, तो उसका क्या करेंगे। तो ऑप्शन देखिए, साझेदारों के मध्य अपनी पूंजी के अनुपात में वितरित करेंगे, distributed amount, distributed among partners in their capital ratio. B है साझेदारों के मध्य नए लाभ विभाजन अनुपात में वितरित होगा, distributed among partners in their new profit sharing ratio. C है साझेदारों के मध्य पुराने लाभ विभाजन अनुपात में वितरित, distributed among partners in their old profit sharing ratio. और डी है नए चिट्ठे के लिए के लिए आगे ले जाया जाए, carried forward to new balance sheet. तो देखिए ऐसी कंडीशन में जब भी वर्कमैन कंपेंसेशन रिजर्व हो या किसी तरह का रिजर्व, जैसे जनरल रिजर्व है, जो भी रेवेन्यू रिजर्व है, तो इनको क्या करते हैं, कुछ अगर उनके लिए कुछ ना कुछ गाइडलाइन नहीं दी हुई है तो ऐसी कंडीशन में इन रिजर्व्स को ओल्ड रेशियो में ही ओल्ड पार्टनर में डिवाइड कर दिया जाता है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन होगा, distributed among partners in their capital ratio, distribution among partners in their new profits in ratio, distributed among partners in their old profit. तो यहाँ पर C will be the right answer, C साझेदारों के मध्य पुराने लाभ विभाजन अनुपात में वितरित कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नए साझेदार द्वारा ख्याति की राशि का भुगतान किया जाता है। The amount of goodwill is paid by a new partner. Option देखिए, भाव for getting share in profit यानी भावी लाभ में हिस्सा पाने के लिए, बी प्रवेश शुल्क के लिए, for paying entry fees, C पूंजी के भुगतान के लिए, फॉर पेइंग कैपिटल, डी संपत्तियों पर अधिकार पाने के लिए, for having right on asset. तो जो इसका राइट आंसर है वो होगा ए, भावी लाभ में हिस्सा पाने के लिए, for getting share in future profits. Next question देखिए क्या है, स्मरणार्थ पुनर्मूल्यांकन खाता खोला जाता है। मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन अकाउंट क्यों क्यों ओपन करा जाता है? जब पार्टनर्स के जो असेट्स और लायबिलिटीज में क्या होते हैं, चेंजेस आते हैं, लेकिन वो चाहते हैं कि उनके जो चेंजेस हैं उन चेंजेस को जो नई बैलेंस शीट है उसमें शो ना किया जाए। ऐसी कंडीशन में पार्टनर जो भी असेट्स और लायबिलिटीज के रिवैल्यूएशन पे जो इफेक्ट आता है, जो प्रॉफिट और लॉस होता है, उसको वो कैपिटल के कैपिटल अकाउंट के थ्रू एडजस्ट कर देते हैं। तो ऐसी कंडीशन में देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिया होगा संपत्तियों के मूल्य में वृद्धि या कमी का लेखा करने के लिए for recording the increase और decrease in the value of asset. B कहा गया दायित्वों के मूल्य में वृद्धि या कमी का लेखा करने के लिए for recording the increase और decrease in the value of liabilities. C संपत्तियों एवं दायित्वों के मूल्यों में वृद्धि या कमी का लेखा करने के लिए फॉर रिकॉर्डिंग इंक्रीज और decrease in the value of assets and liabilities. D है संपत्तियों एवं दायित्वों के मूल्य में वृद्धि या कमी का लेखा करने के लिए for not recording increase of increase of decrease in the value of asset and liabilities. तो देखिए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कि संपत्तियों एवं दायित्वों के मूल्यों में वृद्धि या कमी का लेखा नहीं करने के लिए for not recording increase of increase or decrease in the value of assets and liabilities. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। शोभित और अगम साझेदार थे जो लाभ हानि का विभाजन तीन दो के अनुपात में तय करते थे। निखार को एक बटे पाँच भाग के लिए प्रवेश दिया गया और नया लाभ हानि अनुपात न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो की गणना कीजिए। तो देखिए जब कभी भी ऐसा दिया होता है वन इस टू फाइव या वन इस टू ऐसा दिया हुआ है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो मानेंगे लेट द फर्म, फर्म का मतलब कितना है, फर्म बी वन, क्या लिखेंगे, लेट द फर्म बी वन, यानी कि माना कि फर्म एक है। अब उसमें से टोटल यानी कि रिमेनिंग शेयर कितना हो जाएगा, रिमेनिंग शेयर ऑफ फर्म, ठीक है, रिमेनिंग शेयर ऑफ फर्म कितना हो जाएगा आफ्टर आफ्टर आ, किसका है, निखार शेयर, निखार शेयर, निखार के शेयर के बाद में one minus one by five equal to हो जाएगा फोर बाई फाइव। अब जो ये फोर बाई हिस्सा है फोर बाई फाइव, तो इसमें पहले शोभित का कैलकुलेट करेंगे, शोभित, ठीक है, शोभित का कितना अमाउंट हो जाएगा, तो फोर बाई फाइव इंटू जो इनका ओल्ड रेशियो है वो थ्री बाई फाइव हो जाएगा, थ्री बाई फाइव, तो this gives four three twelve by twenty five. अब आइए हम अगम का कैलकुलेट कर लेते हैं इधर, तो अगम की बात करेंगे तो इनका जो रेशियो है वो कितना है, ये भी four by five into two by five हो जाएगा, तो ये एट बाई ट्वेंटी फाइव। अब चूंकि जो नया पार्टनर है निखार, तो निखार का जो रेशियो है वो वन अपॉन फाइव है। अब देखिए यहाँ पर ट्वेंटी फाइव लाने के लिए फाइव से ऊपर भी फाइव से, तो ये हो जाएगा five upon twenty five. This gives, अगर आप इनको सबको एक साथ रखेंगे तो twelve is to eight is to five का रेशियो आ रहा है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, A will be the right answer. आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी का समर्पण मूल्य दर्शाया जाता, surrender value of joint life policy insurance, joint life insurance policy are shown in. तो सरेंडर वैल्यू है इसका कहाँ पे शो करेंगे, ऑप्शन देखिए लाभ हानि खाता में profit and loss account, B लाभ हानि विनियोजन खाता में profit and loss appropriation account, C चिट्टे के संपत्ति पक्ष में asset side of balance sheet, D चिट्टे के दायित्व पक्ष में liabilities side of balance sheet. तो देखिए जो संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी का समर्पण मूल्य है वो चिट्टे के संपत्ति पक्ष में, यानी कि C option is the right option, asset side of the balance sheet में शो करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्म के विघटन के साथ वसूली खाता डेबिट होगा। जब फर्म विघटित होता है, डिसोल्यूशन होता है फर्म का, तो जो वसूली खाता है डेबिट किससे होगा, तो ऑप्शन देखिए सभी संपत्तियों खाता से, यानी कि ऑल असेट्स अकाउंट, बी सभी बाह्य दायित्व खाता से, all outside liabilities account, C रोकड़ बैंक खाता से, cash and bank account, D साझेदार का ऋण खाता से, पार्टनर्स लोन अकाउंट। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ए ऑल असेट अकाउंट, क्योंकि जनरल एंट्री क्या हो जाएगी, realisation account debit to asset, यानी कि सन्ड्री असेट अकाउंट, ये जनरल एंट्री हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्म के विघटन पर निम्नलिखित में से कौन सा खाता अंत में तैयार होता है? On the firm dissolution which are one of the following accounts should be prepared at the last. ठीक है, uh, कुछ स्टूडेंट्स ने uh, ये भी डिमांड करी है कि उनके जो ये क्वेश्चन है तो क्वेश्चन का जो बेस है थोड़ा सा ये इसको और उठाया जाए, यानी कि हाई लेवल क्वेश्चन दिए तो आएंगे हम उस पर भी, आपकी डिमांड हम समझ रहे हैं। प्लस हम उन बच्चों को भी लेकर के जा रहे हैं कि एक तरह से आपका रिकैप है, जैसे कि जिन लोगों ने बहुत पहले पढ़ा था उनको काफ़ी टाइम हो गया है, तो वो एक तरह से इनको पढ़ करके अपने आप को कनेक्टेड तो पहले फील करें, उसके बाद हम लोग उस पर आएंगे। अगर हाई लेवल के क्वेश्चन पहले ही रख दिए जाएंगे तो फिर आपको ऐसा लगेगा कि कहीं ना कहीं हम आपको कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं या आपको सब्जेक्ट से कहीं दूरी महसूस हो रही है। तो इस वजह से हम लोग low level to high level की तरफ चल रहे हैं। आप बने रहिए हमारे साथ में, देखिएगा आपको आने वाले समय में आपको अच्छे अच्छे क्वेश्चंस जो कि एग्जाम में आपके हेल्पफुल होंगे और डेफिनेटली हेल्पफुल होंगे वो मिलेंगे। तो देखिए फर्म के विघटन पर निम्नलिखित में से कौन सा खाता, तो देखिए जो डिसोल्यूशन पे अकाउंट बनाए जाते हैं वो रियलाइजेशन अकाउंट होता है पहला, दूसरा होता है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, और तीसरा चूंकि यहाँ पे अब आगे फर्म तो चलना नहीं कि बैलेंस शीट बनाएंगे, तो यहाँ पे कैश या बैंक अकाउंट है। अब यहाँ पे ऑप्शन में देखिए तो ऑप्शन में ये रोकड़ खाता कैश अकाउंट है, अगर बैंक अकाउंट भी कर सकते हैं ऑप्शन में, तो ये C will be the right option. अच्छा, इसमें ऋण खाता भी बनाया जाता है सबसे, देखिए लोन अकाउंट भी बनाया जाता है पार्टनर्स का, अगर पार्टनर ने लोन दिया तो पार्टनर्स लोन अकाउंट भी बनता है, लेकिन लास्ट जो अकाउंट बनता है वो कैश अकाउंट या बैंक अकाउंट ही बनता है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा वसूली खाते में स्थानांतरित नहीं किया जाता, which of the following is not transfer to realisation account. अब देखिए यहाँ पे है रोकड़ खाता का शेष यानी कैश का बैलेंस, बी संचय का शेष पेमेंट टू क्रेडिटर, सी लाभ हानि खाता यानी प्रॉफिट लॉस के बैलेंस है, उपर्युक्त सभी ऑल ऑफ the above. तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है डी, उपर्युक्त सभी यानी कि all of the above. Next question देखिए, अंशहरण खाते के शेष को हस्तांतरित किया जाता है, the balance of forfeited share account is transfer to. Option देखिए लाभ हानि खाते में the profit and loss account, B सामान्य संचय खाते में the general reserve account, C पूंजी संचय खाते में the capital reserve account, D पूंजी शोधन खाते पूंजी शोधन संचय खाते में कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट। तो कहा गया कि बैलेंस फॉरफिटेड अकाउंट का जो अमाउंट होता है जनरल जनरल एंट्री क्या होगी उसकी, share forfeited account debit to capital reserve. ये कैपिटल शेयर फॉरफिट करना, जब्त करना शेयर का, ये एक तरह से कैपिटल प्रॉफिट होता है, रेवेन्यू प्रॉफिट नहीं होता, क्योंकि कंपनी क्या कहती है कि आपका जो भी अमाउंट है हम आपकी डिफॉल्ट होने की वजह से इसको जब्त कर रहे हैं, ये हमारा बिजनेस नहीं है, ये हमारा ये एक तरह से कैपिटल प्रॉफिट हो गया। उसको सारे कैपिटल प्रॉफिट कहाँ ट्रांसफर किए जाते हैं, कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर किए जाते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो सी होगा, पूंजी संचय खाते में capital reserve account. Next question देखिए क्या लिखा हुआ है, एक संयुक्त पूंजी कंपनी का पंजीकरण यानी कि registration of a joint capital account. Joint capital account का रजिस्ट्रेशन क्या होगा, कंपलसरी है, अननेसेसरी है, वॉलंटरी, नन ऑफ these, मतलब अनिवार्य है, अनावश्यक है, ऐच्छिक है, इनमें से कोई नहीं। राइट ऑप्शन होगा ये, इनका रजिस्ट्रेशन कंपलसरी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऋण पत्रों पर देय ब्याज, interest payable on debentures is a, interest जो पेबल यानी कि डिबेंचर है, डिबेंचर एक तरह से लोन है, सिक्योर्ड लोन है, तो डिबेंचर आपके लॉन्ग टर्म बारोइंग का हिस्सा है, तो इस पर जो इंटरेस्ट देना है ये एक तरह का एक्सपेंस है। और ये कैसा एक्सपेंस है, तो कहते हैं कि ये चार्ज है एक तरह से। चार्ज किस पर है, प्रॉफिट पर है, लॉस पर है, सिंकिंग फंड पर है या सिंकिंग फंड इंटरेस्ट अकाउंट पर है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो है ये लाभों पर प्रभाव है, प्रभार है, चार्ज ऑन प्रॉफिट्स है, है ना। ये चार्ज है किस पर, प्रॉफिट्स पर। कहने का मतलब ये है कि क्लेम है एक तरह से प्रॉफिट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सर्वाधिक सुरक्षित ऋण पत्र, द मोस्ट सिक्योर्ड डिबेंचर्स। अब डिबेंचर्स कैसे सिक्योर्ड हो सकते हैं? डिबेंचर तो लॉन्ग टर्म बारोइंग का हिस्सा है, लेकिन अगर आपने यानी कि किसी ने आ, ऐसे डिबेंचर्स पर इन्वेस्ट किया जो कि सिक्योर्ड किसी न किसी असेट से, वो चाहे फिक्स्ड असेट पर चार्ज हो या फ्लोटिंग पर हो, ज़्यादा अच्छे तो फिक्स्ड असेट पर। तो कहते हैं कि देखिए पंजीकृत ऋण पत्र, अपंजीकृत ऋण पत्र, बंधक ऋण पत्र, डी शोधनीय ऋण पत्र, registered debenture, unregistered debenture, mortgage debentures और रिडीमेबल डिबेंचर। तो राइट ऑप्शन होगा मॉर्गेज डिबेंचर, जो कहीं ना कहीं क्या है, किसी न किसी असेट पर मॉर्गेज्ड है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब वित्तीय विवरण प्रकट करते फाइनेंशियल स्टेटमेंट सोच। तो क्या वित्तीय सूचनाएं, निर्देशन, नियंत्रण, समन्वय, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, डायरेक्शन, कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन। तो देखिए वित्तीय विवरण का मेन काम होता है वो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को ही प्रकट करते हैं। A will be the right answer, वित्तीय सूचनाएं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सी अमूर्त संपत्ति है विच इज इंटेंजिबल असेट। तो टेंजिबल असेट का मतलब क्या होता है? देखिए असेट किस तरह की होती है, असेट होती है फिक्स्ड असेट और करंट असेट, ठीक है। फिक्स्ड असेट के अंतर्गत भी tangible, intangible, those asset which are touchable, आप देखिए जिनको टच कर सकते हैं और वो दिखाई पड़ती हैं, ऐसी गुण वाली संपत्ति है, मतलब ऐसी क्वालिटी है, तो वो फिक्स्ड असेट में टेंजिबल असेट कहलाती है। और इंटेंजिबल जिनको हम छू नहीं सकते, जैसे कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, गुडविल, पेट, पेटेंट, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो अब यहाँ पर ऑप्शन में देखेंगे तो lease, investment, all of the above. तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए गुडविल। गुडविल ऐसी संपत्ति है जो कि दिखाई नहीं पड़ती, अमूर्त संपत्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, निम्न में से निम्न से वित्तीय विवरणों के विश्लेषण प्रकार हैं। Type of analysis of financial statement from the among following. Option देखिए, बाह्य विश्लेषण एक्सटर्नल एनालिसिस, बी दीर्घकालीन विश्लेषण लॉन्ग टर्म एनालिसिस, सी गतिशील विश्लेषण डायनेमिक एनालिसिस, डी ये सभी। तो कहते हैं वित्तीय विवरणों के विश्लेषण के प्रकार हैं, ये सभी विश्लेषण के प्रकार हैं। D will be the right answer, ये सभी। आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वित्तीय विवरणों के विश्लेषण का उद्देश्य क्या है? तो देखिए objective of analysis of financial statement, forecast, budget, comparison, all of these या ऑल ऑफ the above, पूर्वानुमान, बजट, तुलना, सभी। तो वित्तीय ऑब्जेक्टिव तो इन सबका सभी है। D will be the right answer.
D will be the right answer. Next question देखिए, लंबवत विश्लेषण है, वर्टिकल एनालिसिस। अब वर्टिकल एनालिसिस का मतलब क्या है, कैसे वर्टिकल एनालिसिस होती है? अंतर फर्म विश्लेषण से, इंटर फर्म एनालिसिस, बी स्थिर विश्लेषण स्टैटिक एनालिसिस, और सी गतिशील विश्लेषण डायनेमिक एनालिसिस, डी इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दीज। तो देखिए जो इसका आंसर होगा वो है स्टैटिक एनालिसिस। वर्टिकल एनालिसिस यानी लंबवत विश्लेषण है, एक स्थिर विश्लेषण का प्रकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चालू अनुपात का, चालू अनुपात का अगर फार्मूला पूछा जाए आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे आ, क्या फार्मूला है करंट रेशियो का। आपको हम चालू अनुपात का आदर्श अनुपात एक आइडियल रेशियो है, इसी के साथ ही आप आ, कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कि आइडियल रेशियो किसका, क्विक रेशियो का क्या होता है। यहाँ पे हम आंसर आपको दे रहे हैं, इसका राइट आंसर होगा सी, यानी कि टू इज टू वन, दो एक का अनुपात हो करंट असेट और करंट लाइबिलिटीज का, करंट असेट दो हिस्सा और करंट लाइबिलिटी एक हिस्सा होगा तो ये आदर्श अनुपात होगा करंट असेट का। और हमें आंसर देना आप कमेंट बॉक्स में मत भूलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्कंद आवर्त अनुपात स्टॉक टर्नओवर रेशियो, ऑप्शन देखिए क्रियाशीलता अनुपात एक्टिविटी रेशियो, बी लाभदायकता अनुपात प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो, सी सरलता अनुपात लिक्विडिटी रेशियो, डी शोधन क्षमता अनुपात सॉल्वेंसी रेशियो। तो स्टॉक टर्नओवर रेशियो है किसका, ये क्रियाशीलता अनुपात है, होता है एक्टिविटी रेशियो के अंतर्गत आता है। अब देखिए कि ये एक्टिविटी रेशियो का जो फार्मूला होता है उसको आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ठीक है। एक्टिविटी रेशियो का जो फार्मूला है उसको आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, हमें आपके आंसर का इंतजार रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मूल्य अर्जन अनुपात उपयोगी है, प्राइस अर्निंग रेशियो यूजफुल किसके लिए है प्राइस अर्निंग रेशियो? तो ऑप्शन देखिए, अंशधारियों के लिए भी, अल्पकालीन लेनदारों के लिए, सी दीर्घकालीन लेनदारों के लिए, डी इनमें से कोई नहीं, for share holder, for short term creditors, for long term creditors, none of these. तो देखिए जो ये प्राइस अर्निंग रेशियो जिसको बोलते हैं अर्निंग पर शेयर, तो ये प्राइस अर्निंग रेशियो किन के लिए उपयोगी है? सिर्फ शेयर होल्डर्स के लिए। तो राइट आंसर ए है, अंशधारियों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि संचालन अनुपात 60 है, अब देखिए संचालन यानी कि ऑपरेटिंग रेशियो, दो फार्मूले होते हैं, एक ऑपरेटिंग रेशियो होता है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो होता है, ठीक है। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो का फार्मूला कमेंट बॉक्स में आप लिखोगे, और ऑपरेटिंग रेशियो का फार्मूला हम आपको बता देते हैं कि cost of good sold plus operating expenses को जब हम ऐड कर देते हैं अपान नेट सेल्स या net revenue from operation into hundred करिए तो ऑपरेटिंग रेशियो का फार्मूला होता है। और आपको कमेंट बॉक्स में क्या लिखना है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो का formula. There is a big difference between operating ratio and operating profit ratio. तो अब बात कर लेते हैं कि अगर देखिए किसी चीज़ का cost of good sold plus operating expenses साठ परसेंट है तो फिर जाहिर सी बात है कि पूछा गया कि नेट प्रॉफिट शुद्ध लाभ अनुपात होगा। तो देखिए शुद्ध लाभ अनुपात क्या होगा, राइट आंसर होगा बी फोर्टी परसेंट यानी कि चालीस प्रतिशत का।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पूर्वदत्त व्ययों की राशि में वृद्धि है, इंक्रीज इन प्रीपेड एक्सपेंसेज। अगर प्रीपेड एक्सपेंसेज में इंक्रीज होगा तो क्या होगा? Decrease in cash, increase in cash, A and B both, none of these, रोकड़ में कमी, रोकड़ में, रोकड़ में वृद्धि, ए तथा बी इनमें से कोई नहीं। देखिए जब आप प्रीपेड एक्सपेंसेज होंगे, ऐसे एक्सपेंसेज जो कि फ्यूचर के लिए आप करोगे तो क्या होगा? सीधी सी बात है कैश जाएगी, और इस तरह से डिक्रीज इन कैश ही होगा। Option A will be the right answer, A decrease in cash. Next question है, आईसीआई ने लेखांकन मानक 3 निर्गमित किया था किस वर्ष में? आईसीआई यानी institute of chartered accountant of India ने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 3 दिया था। आंसर राइट हम बता रहे हैं, आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि ये ए एस थ्री यानी कि मानक 3, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 3 किसका होता है, कौन सा इसमें ए एस थ्री में किसको रिफर किया गया है, उसका नाम आपको कमेंट सेक्शन में डालना है। तो राइट आंसर इसका होगा A 1981। So these were the 30 questions of this practice set 3 of accountancy, hoping that the practice set will be very helpful to you and for your preparation in your exam. Thanks, thanks for watching.
Now, students can enjoy online mode of digital learning with official app of Pankaj Commerce Classes available in Play Store.